आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार, तो इस प्रश्न में दिया है यदि x बटा cos theta y बटा cos theta माइनस दो पाई बटा तीन z बटा cos theta प्लस दो पाई बटा तीन, तब x plus y plus z क्या होगा ये अपन को बताना है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले अपने पास में क्या है दिया हुआ, x बटा cos theta बराबर y बटा cos theta माइनस दो पाई बटा तीन, ठीक है, और यहाँ से कितना है बराबर z बटा cos theta प्लस दो पाई बटा तीन, ठीक है। तो ये अपन को ये समीकरण दे रखी है, तो माना कि ये किसके बराबर है, लैम्डा के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ से x जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, लैम्डा cos theta, y किसके बराबर हो जाएगा, लैम्डा cos theta माइनस दो पाई बटा तीन, और z जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, लैम्डा cos theta प्लस दो पाई बटा तीन के बराबर हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई। तो यहाँ से अब यहाँ से अपन क्या कर सकते हैं, अपन को मान निकालना है x plus y plus z का, ठीक है। तो ये lambda cos theta plus lambda cos theta plus दो थीटा माइनस दो पाई बटा तीन, ठीक है। तो थीटा माइनस दो पाई बटा तीन और लैम्डा cos theta प्लस दो पाई बटा तीन, ठीक है। ये अपने पास में तीनों का मानों का योग हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अपन को पता है सबसे पहले जो फॉर्मूला होता है, ठीक है, cos a प्लस बी, ठीक है, a प्लस बी और a माइनस बी का, ठीक है, वो क्या होता है अपने पास में, cos a cos b, यहाँ से कितना हो जाएगा माइनस का साइन ए साइन बी हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे माइनस यहाँ पे प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अपन बोल सकते हैं लैम्डा cos theta तो ये अपने पास में आ गया, ठीक है। यहाँ पे लैम्डा, अब इसका इसको खोलेंगे, ठीक है, तो cos a cos b minus यानी कि प्लस, ठीक है, माइनस जब होगा तो प्लस होगा और प्लस जब होगा तो माइनस होगा, ठीक है, और साइन थीटा और साइन दो पाई बटा तीन, ठीक है, प्लस लैम्डा, यहाँ से cos theta cos दो पाई बटा तीन माइनस साइन थीटा साइन दो पाई बटा तीन, ये हो जाएगा अपने पास में, ठीक है। अब देखो यहाँ से इसको आगे हल करेंगे तो लैम्डा cos theta तो अपने पास अलग से पड़ा है एक बार, ठीक है। अब इन दोनों को देखेंगे तो यहाँ से लैम्डा दोनों में कॉमन आएगा, ठीक है, और ये प्लस का है और ये माइनस का है, ठीक है, तो ये दोनों कट जाएंगे, ठीक है। तो कितना आएगा, दो गुणा cos theta और cos दो पाई बटा तीन आएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे cos जो दो पाई बटा तीन है उसको मैं क्या लिख सकता हूँ, cos पाई माइनस पाई बटा तीन, ठीक है। अब देखो द्वितीय चतुर्थांश में गया और कॉस जो होता है वो द्वितीय चतुर्थांश में क्या होता है अपने पास में? ऋणात्मक होता है, ठीक है। और पाई एस का मतलब कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, कॉस का कॉस ही रहेगा, ठीक है। तो कॉस कितना हो गया ये अपने पास में? पाई बटा तीन और किसके साथ? माइनस के साथ, ठीक है। और पाई बटा तीन जो होता है उसका मतलब कितना हो गया अपने पास? कॉस पाई बटा तीन का मान कितना हो गया अपने पास? कॉस साठ, कॉस साठ का मान कितना हो गया? एक बटा दो, तो माइनस एक बटा दो इसका आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे lambda cos theta plus lambda, यहाँ से अपने पास दो है और cos theta है और यहाँ पे एक बटा दो और विथ यहाँ पे अपने पास किसके साथ आ जाएगा? ऋणात्मक चिन्ह के साथ आ जाएगा, ठीक है। तो लैम्डा cos theta minus यहाँ से कितना हो जाएगा? एक दो से दो कट गया और लैम्डा cos theta, तो ये कितना हो गया अपने पास में? जीरो बन गया, ठीक है। तो ये दोनों कट के जीरो बन जाएगा, यानी कि इसका जो x y x plus y plus z का जो मान है वो कितना आ जाएगा अपने पास में? जीरो आ जाएगा, यानी कि द्वितीय विकल्प सत्य हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।